गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, अभी तक हमने सबसे बड़ा मूर्ख कहानी में पढ़ा था कि हमारे देश में मुग़ल बादशाह अकबर का राज था। वह बहुत न्यायप्रिय था और बीरबल जो था वो उसके मंत्रियों में से बहुत चतुर और बुद्धिमान था और उसकी आँखों का तारा बना हुआ था। एक बार बादशाह के दरबार में घोड़े बेचने वाला व्यापारी आया और बादशाह ने उसे सारे घोड़े खरीद लिए और उनकी कीमत देने का आदेश भी दे दिया और व्यापारी को एक हज़ार अशर्फियाँ और अधिक भी देने के लिए कहा और उसे अधिक घोड़े लाने के लिए बोला गया। तो व्यापारी ने एक महीने में और घोड़े लाने की बात कहकर दरबार से चला गया। बीरबल यह सब देख रहा था। तो एक बार अकबर ने बीरबल से पूछा कि तुम क्या जानते हो कि दुनिया में सबसे बड़ा मूर्ख कौन है? तो बीरबल ने कहा, नहीं जानता, लेकिन पता करके बता सकता हूँ। तो अकबर ने पूछा, कितने दिन में? बीरबल ने कहा, एक माह में। तो एक माह बाद बीरबल फिर उसके दरबार में उपस्थित हुआ, उसका मुंह लटका हुआ था। तो अकबर ने पूछा, बीरबल बताओ दुनिया में सबसे बड़ा मूर्ख कौन है? बीरबल ने कहा, पहले मेरे प्राण नहीं लेने का वचन दे। अकबर ने वचन दे दिया कि मैं तुम्हारे प्राण नहीं लूँगा, तुम मुझे बताओ कि दुनिया में सबसे बड़ा मूर्ख कौन है। बीरबल ने फिर पूछा, हुजूर लिख कर बताऊं या जुबानी? तो अकबर ने कहा, लिख कर बताओ। बीरबल ने जेब से एक कागज़ का टुकड़ा निकालकर अकबर की ओर बढ़ा दिया। कागज़ को पढ़ते ही अकबर की आंखों से अंगारे बरसने लगे। उन्होंने बीरबल की ओर देखा। बीरबल मंद मंद मुस्कुरा रहा था। उसकी इस हरकत ने आग में घी का काम किया। अकबर ने कड़क आवाज़ में पूछा, इसका कोई प्रमाण? बीरबल ने कहा, मालिक गुस्ताखी माफ़, क्षमा करें। जिस व्यक्ति ने एक अनजान परदेसी को एक हज़ार अशर्फियाँ दिलवाई हों, उससे बड़ा मूर्ख और कौन हो सकता है? अकबर ने कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? महाराज, आज डेढ़ महीना बीत चुका है, लेकिन वह व्यापारी घोड़े लेकर नहीं आया। अशर्फियाँ तो गई हाथ से। अकबर ने तमतमाए स्वर में पूछा, यानी कि क्रोधित स्वर में पूछा, अगर वह व्यापारी घोड़े लेकर आ गया तो? बीरबल ने बिना झिझक उत्तर दिया, आपका नाम काटकर अपना नाम लिख दूंगा। अकबर को अपनी भूल का पता चला। उन्होंने उठकर बीरबल को गले लगा लिया और बीरबल को एक हज़ार अशर्फियाँ पुरस्कार में देने की घोषणा की। इसके साथ ही अनजान आदमी पर विश्वास न करने की कसम खाई। तो बीरबल का चेहरा खिल उठा, यानी कि बीरबल जो है वो खुश हो गया। अब हम इसके शब्द अर्थ व प्रश्न उत्तर का कार्य करेंगे।